हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है हम लोग एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं जो कि aiims bsc nursing और bsc paramedical counselling 2022 से रिलेटेड है। तो आप सभी की एक क्वेरी इसके रिगार्डिंग आ रही थी जो बीएससी नर्सिंग और बीएससी पैरामेडिकल की Counselling होगी, तो उसके बाद जो है डॉक्यूमेंट जो आपको चाहिए होंगे, जो आपको Admission करवाने के लिए डॉक्यूमेंट चाहिए, वो क्या-क्या यूज होने हैं, ठीक है। तो बेसिकली जब Counselling का प्रोसेस जो ऑनलाइन चल रहा है, जिसके लिए आपको registration करना है, चॉइस फिलिंग करनी है, तो उस टाइम पे आपको कोई भी डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं होगी। लेकिन जब Counselling का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद जब आपको अलॉटेड एम्स में जो एम्स आपको मिला है, जहां पर आपको सीट अलॉट की गई होगी, तो वहां पर जब आप अपना Admission करवाने जाओगे तब आपको सभी डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल अपने लेकर जाने पड़ेंगे, ठीक है। और साथ ही हम इस वीडियो में ये भी देखने वाले हैं जो 1 लाख रुपए का DD है वो किस केस में आपको पे करना होगा, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज एंड तक देखना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे, ठीक है। और बाकी जिसने अभी तक registration नहीं करे Counselling के लिए और चॉइस फिलिंग कैसे करनी है, अगर आपको ये नहीं पता तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप जो है aiims bsc nursing counselling की जो प्लेलिस्ट है वो आप चेकआउट कर सकते हैं चैनल पर, और उसका जो लिंक है वो मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, तो वहां से भी आप देख सकते हैं। बाकी Counselling से रिलेटेड और कोई भी अगर आपका डाउट है या कोई इशू आ रहा है आपको, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, उसका भी जो लिंक है वो मैंने कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पॉइंट नंबर 8 में जो है आपके सभी डॉक्यूमेंट्स मेंशन किए गए हैं, तो उसके बारे में यहाँ पर अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, all the candidates who are alloc-, uh, allocated seats are mandatorily required irrespective of whether they choose in option 1 and 2 as mentioned in point number 7 and to report in person for reporting and or joining to allocated in for reporting and joining within the date and times specified in the important dates link, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन 1 और 2 है इसके ऊपर जो है ये जो डिस्कशन है ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ करूंगा कि ऑप्शन 1 और ऑप्शन 2 क्या है, ठीक है। तो आप उनमें से कोई भी ऑप्शन चूज करते हो, बेसिकली ऑप्शन वो है क्या, पहला ऑप्शन ये बोलता है कि आपने फर्स्ट राउंड में जो सीट आपको एलोकेट हुई है उसको आपने एक्सेप्ट किया और एक्सेप्ट करने के बाद जो है आप फर्दर राउंड में, मतलब यानी कि सेकंड राउंड की Counselling में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते। और ऑप्शन 2 का मतलब है कि आपने सीट को एक्सेप्ट कर लिया जो आपको सीट एलोकेट की गई है और वो सीट पर आप Admission ले रहे हो और उसके बाद भी आप सेकंड राउंड में Admission, वो सेकंड राउंड में भी पार्टिसिपेट करोगे Counselling के, ताकि आपकी सीट जो है वो अपग्रेड हो सके, ठीक है। तो ये ऑप्शन 1 और ऑप्शन 2 है। तो इसमें बोला गया है भले ही आप ऑप्शन 1 या फिर ऑप्शन 2 चूज करो, तो आपको दोनों ही केसेस में जब आप Admission करवाने जाओगे किसी भी एम्स इंस्टीट्यूट में जहां पर भी आपको सीट एलोकेट की गई होगी, तो वहां जाके आपको सभी डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल फॉर्म में दिखाने पड़ेंगे। ये सभी के लिए मैंडेटरी क्राइटेरिया है। The candidates are required to deposit original certificates or demand draft of rupees 1 lakh as specified in result notification of the seat allocation of the first round of online seat allocation at the time of reporting. ठीक है, तो यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यहाँ पर बेसिकली बात किसकी चल रही है, ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स की, यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ नीचे मेंशन किए गए हैं अगर आप इन सभी डॉक्यूमेंट्स को ओरिजिनल फॉर्म में लेकर जाते हो तो it's okay. अगर आपके पास इनमें से कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जो है वो आपके पास अगर ओरिजिनल फॉर्म में नहीं है और आपको सपोज उसके लिए टाइम लेना पड़ता है वहां से कि मुझे अभी इस डॉक्यूमेंट को बनवाने के लिए टाइम लगेगा, तो उस केस में उस डॉक्यूमेंट की जगह पर आपको एक सिक्योरिटी फी 1 लाख रुपए की डिपॉजिट करनी पड़ेगी। ठीक है, तो इसका मतलब होगा क्या कि वो जो 1 लाख रुपए का DD आप बनवाओगे वो आप कब बनवाओगे, जब आपके पास कोई भी ये जो नीचे मेंशन किए गए हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो आपको वहां पर जमा करने होंगे Counselling, मतलब जब आपका admission होगा उस टाइम पे, तो अगर आप उनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट ओरिजिनल फॉर्म में नहीं देते हो, मिनिमम एक डॉक्यूमेंट, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, आप 1 लाख रुपीज का DD जमा कर सकते हो और वो क्या करेंगे, वो आपको थोड़ा सा टाइम दे देंगे 3 या 4 दिन का। ठीक है, तो वो जो टाइम आपको मिलेगा उस टाइम में आप वो पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट जो आपके पास ओरिजिनल फॉर्म में नहीं था आप उसको अरेंज कर सकते हो और तब तक 1 लाख रुपए का जो DD है मतलब डिमांड ड्राफ्ट जो है वो उनके पास रहेगा। ठीक है, तो जितने भी दिन का वो टाइम देंगे, 3 दिन का, 4 दिन का, अगर आप उतने टाइम में अरेंज कर वो ले आते हो तो सही है, तो आपका 1 लाख रुपए का DD जो है जो आपने जमा करा था वो आपको वापस कर दिया जाएगा और वो जो आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो वहां पर रख लिया जाएगा। ठीक है, इन केस आपने क्या करा, 1 लाख रुपए का DD तो जमा किया हुआ है, आप वो ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट है जो आपके पास नहीं था अगर आप उसको अरेंज करने में अरेंज अगर उसको नहीं कर पाए तो उस केस में क्या होगा, आपका admission कैंसिल हो जाएगा, साथ ही साथ जो 1 लाख रुपए का DD है वो वो लोग जो है जब्त कर लेंगे। ठीक है, मतलब वो आपको वापस नहीं किया जाएगा 1 लाख रुपए का अमाउंट। तो ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। ठीक है, बाकी मैं और डिटेल में अभी नीचे बताता हूँ। तो उसके बाद है लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स और certificates that are required to be deposited in original और photocopy along with copy of transaction details as applicable. ठीक है, तो यहाँ पर ओरिजिनल और फोटोकॉपी लिखा है, लेकिन आप दोनों ही लेकर जाओगे, आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी लेके जाओगे सारे और उन सभी की दो दो फोटोकॉपीज भी करवा लेना। क्लियर है? तो पहला हो गया admit card issued by AIIMS। तो एडमिट कार्ड आपके पास रखा ही होगा, अगर किसी के पास नहीं है तो वो एडमिट कार्ड जो है अपने डैशबोर्ड से जाके लॉगिन करके उसको डाउनलोड कर सकता है। ठीक है, दूसरा है रजिस्ट्रेशन स्लिप। तो बेसिकली रजिस्ट्रेशन करने के बाद आती है, अभी शायद आपको पोर्टल पे ना मिले तो आप क्या कर सकते हो, अपनी जो पेमेंट वाली फी रिसिप्ट है उसको आप डाउनलोड कर सकते हो डैशबोर्ड से जाके। ठीक है, उसके बाद है नेक्स्ट ऑफर लेटर। ठीक है, और ये रजिस्ट्रेशन स्लिप हो सकता है कि आ, क्या पता जब आपका सीट एलोकेशन हो जाए तो क्या पता उसके बाद जनरेट हो, पर अगर आपको कहीं पर नहीं मिलती तो आप जो अपनी फी रिसिप्ट है जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह फिल किया था तो वो आप एक बार जरूर डाउनलोड करके उसको प्रिंट करा लेना। ठीक है, ऑफर लेटर और जो सीट एलोकेशन लेटर है ये दोनों आपका जब रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा फर्स्ट Counselling का, तो उसके बाद जो आपको सीट मिली होगी उसका एलोकेशन लेटर आपका डैशबोर्ड पे आपके जनरेट हो जाएगा, तो आप वहां से उसको डाउनलोड करके प्रिंट करवा लोगे। साथ ही ऑफर लेटर भी आपका वहीं से जनरेट होगा और उसको आप प्रिंट करवा के अपने पास रख सकते हो। ठीक है, उसके बाद है next certificate in proof of passing the twelfth class under ten plus two scheme और senior senior school certificate examination और इंटरमीडिएट साइंस और an equivalent examination from a recognised board, ठीक है। तो क्लास ट्वेल्थ का जो है आपको सर्टिफिकेट चाहिए होगा, क्लियर है, ओरिजिनल वाले जो पासिंग सर्टिफिकेट होता है, क्लियर हो गई। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पर certificate from the board showing her date of birth tenth passing certificate, और उसको जो है उसके बाद आपको मतलब ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट हो गया, उसके बाद आपको टेंथ का पास, पासिंग सर्टिफिकेट भी ओरिजिनल फॉर्म में लेकर जाना होगा। फिर नेक्स्ट है marksheet of the qualifying examination that is twelfth class under ten plus two scheme और intermediate science और an equivalent examination in proof of having secured 55% or more marks, 50% in case of SC ST in aggregate in the subjects of English, Physics, Chemistry and Biology, ठीक है। तो उसके बाद जो आपको क्लास ट्वेल्थ की अपनी मार्कशीट लेके जानी है ओरिजिनल फॉर्म में, और ये क्राइटेरिया आपको पहले से ही पता होगा कि आपके ट्वेल्थ में जो है 55% मिनिमम मार्क्स होने चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश में मिलाकर। अगर आप जनरल, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हो, अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से हो तो उस केस में आपको 50% मार्क्स चाहिए अपनी क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट में। उसके बाद क्लास ट्वेल्थ का माइग्रेशन सर्टिफिकेट, तो ये जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट है ये आप अपने स्कूल से जाकर बनवा सकते हो, ठीक है। तो जिसने भी अभी तक अपने स्कूल से माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं लिया है वो जल्दी से जल्दी बनवा ले, क्योंकि अब Counselling स्टार्ट हो गई है, तो Counselling में ज्यादा टाइम लगेगा नहीं। अभी मॉक राउंड के बाद तुरंत जो है आपका फर्स्ट राउंड हो जाएगा, उसमें एक ही दिन का टाइम दिया गया है और उसके तीन चार दिन में आपका रिजल्ट भी आ जाएगा, तो ज्यादा टाइम नहीं है। तो जल्दी से जल्दी ये जो डॉक्यूमेंट्स आपको अरेंज करने हैं वो आप अरेंज कर लो, ठीक है। तो ये जो क्लास ट्वेल्थ का माइग्रेशन सर्टिफिकेट है ये आप सभी को अपने स्कूल से मिलेगा, क्लियर है। उसके बाद है the candidate should also bring the following certificate if applicable, ठीक है। तो जिस जिसके केस में एप्लीकेबल है वो इन सर्टिफिकेट्स को लेके आएंगे, जैसे कि एससी और एसटी का जो सर्टिफिकेट है वो इंग्लिश या हिंदी लैंग्वेज में होना चाहिए। तो जो भी कोई ऐसा कैंडिडेट है जो एससी या फिर एसटी कैटेगरी को बिलोंग करता है तो वो अपने सर्टिफिकेट को रेडी रखे, जो कि हिंदी या फिर इंग्लिश लैंग्वेज में ही होना चाहिए, ठीक है। Community should be clearly mention in the certificate, तो आपकी जो भी कम्युनिटी होगी एससी और एसटी कैटेगरी के अंदर जो कम्युनिटी होगी वो क्लियरली उस सर्टिफिकेट में मेंशन होनी चाहिए। उसके बाद है ओबीसी और EW certificate issued by the competent authority for central government jobs for admission in central government college institute, ठीक है। तो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट का जो वेरिफिकेशन वो ऑलरेडी हो चुका है, तो जिसका एक्सेप्ट हो गया था वो अपना सर्टिफिकेट लेके जाएंगे, और जिनका रिजेक्ट लिखकर आ गया था, जिनके पास मेल आया था कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो रिजेक्ट कर दिया गया, तो उनको कोई जरूरत नहीं है। अगर वो ले जाना चाहे तो ले जा भी सकते हैं, वरना कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आपका वो पहले ही रिजेक्ट हो गया, तो आप जो Counselling में पार्टिसिपेट करोगे वो आप अनरिजर्व कैटेगरी से ही कर पाओगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट है पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, तो जिनका पीडब्ल्यूबीडी सब कैटेगरी है तो उनको वो वाला सर्टिफिकेट अपना लेकर जाना पड़ेगा। और उसके बाद है self attested one set of copy of above certificate, तो अभी तक हमने जो भी सर्टिफिकेट्स की बात करी, जो भी डॉक्यूमेंट्स की बात करी, उन सभी की वन अटेस्टेड कॉपी, यानी कि उन सब का फोटोकॉपी आपको निकालना है एक एक और उसमें नीचे अपना नेम लिखना है और अपने सिग्नेचर करना है, ठीक है। तो वो आपका सेल्फ अटेस्ट हो जाता है, ठीक है। बस आपको सिग्नेचर करने होते हैं, नेम भी लिखने की जरूरत नहीं, बस आप सिग्नेचर कर देना, क्लियर है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो है आप जल्दी से जल्दी अरेंज कर लो। अगर इनमें से कोई भी ऐसे डॉक्यूमेंट नहीं है तो जैसे माइग्रेशन सर्टिफिकेट हो गया तो वो आपको अरेंज यहाँ पर करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर टीसी और सीसी के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन दी नहीं है, लेकिन वो भी आप अरेंज करके रख लो क्योंकि वो तो लगेगा ही। यहाँ पर पता नहीं इन्होंने मेंशन क्यों नहीं करा है, ठीक है। तो आपका जो क्लास मतलब ये है कि क्लास मतलब जब इन्होंने माइग्रेशन सर्टिफिकेट लिखा है तो जब आप माइग्रेशन लोगे तो आपको ट्रांसफर सर्टिफिकेट और कैरेक्टर सर्टिफिकेट तो साथ में दिया ही जाएगा, ठीक है। तो वो भी आपको लेकर जाना होगा, तो इस चीज का ध्यान रखना। भले ही इन्होंने यहाँ पर मेंशन नहीं करा है, लेकिन ट्रांसफर सर्टिफिकेट यानी कि टीसी और जो सीसी होता है यानी कि आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट, तो वो भी आपको ओरिजिनल फॉर्म में लेकर जाना पड़ेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर जितने डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी दो दो फोटोकॉपी करवा लेना और एक एक फोटोकॉपी पे जो है अपना सिग्नेचर कर देना नीचे की तरफ जो आपका ब्लैंक स्पेस होगा उसमें, तो अब वो आपकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी हो जाएगी। बाकी एक जो फोटोकॉपी है वो आप आ, मतलब फ्यूचर यूज के लिए रख सकते हो, ठीक है, या फिर वहां पर आपको जरूरत पड़े तो उसके लिए। और बाकी अपने फोर या फाइव फोटोज भी साथ में लेकर जाना, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, ठीक है, तो वो भी वहां पर आपको जरूरत पड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो वो आपको ले जाने पड़ेंगे, तो मैं आपको एडवांस में ये सारी चीजें बता दे रहा हूँ। और हाँ, यहाँ पर गैप सर्टिफिकेट के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है, तो गैप सर्टिफिकेट भी जो है आप अपना जरूर अरेंज कर लेना, भले यहाँ मेंशन नहीं किया। हो सकता है कि वो वहां से बोले कि आ, मतलब गैप सर्टिफिकेट उनके ही इंस्टीट्यूट से बन जाए, लेकिन अगर आप बनवा कर ले जाना चाहो तो आप लेकर जा सकते हो अपने साथ, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर अगर उन्होंने गैप सर्टिफिकेट मेंशन नहीं करा है if applicable, तो आप अगर आपका गैप है, गैप सर्टिफिकेट उन कैंडिडेट्स का बनता है जिनकी एजुकेशन से ऑफिशियली वन ईयर का मिनिमम गैप रह चुका है, ठीक है। जैसे लास्ट ईयर किसी का क्लास ट्वेल्थ कंप्लीट हुआ, उसके बाद उसने किसी भी इंस्टीट्यूट में एडमिशन नहीं लिया, तो उस केस में उसको वन ईयर का गैप सर्टिफिकेट चाहिए होगा। सपोज किसी ने 2020 में अपना क्लास ट्वेल्थ कंप्लीट किया था, तो उसके बाद उसका दो साल का सपोज गैप हो गया, उसने कहीं भी एडमिशन नहीं लिया था, तो उस केस में दो साल का गैप हो गया, ठीक है, तो दो साल का गैप सर्टिफिकेट बनेगा। तो आप गैप सर्टिफिकेट बनवाकर लेना ले जाना चाहो तो ज्यादा बेटर रहेगा, उसमें ज्यादा चार्जेस नहीं लगते, हंड्रेड या वन फिफ्टी रुपीज लगेगा, तो आप अपने एक सेफ साइड पे रहोगे। अदरवाइज इन्होंने अगर मेंशन नहीं किया है तो आप उनको बोल भी सकते हो कि मेंशन नहीं था इसलिए हम लोग नहीं लेकर आए, तो हो सकता है कि वो अपने इंस्टीट्यूट से ही आपको वो अरेंज करवा कर दे दें, ठीक है। लेकिन ले जाओगे तब भी कोई ज्यादा इतना लॉस नहीं है, और नहीं ले जाओगे तो वो वहां बन ही जाएगा, ठीक है। लेकिन यह है कि ले जाओगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, क्लियर है। तो यही आ, सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है। तो मैं एक बार आपको फिर से ब्रीफ कर देता हूँ इन सभी चीजों को। तो एडमिट कार्ड हो गया, रजिस्ट्रेशन स्लिप हो गई, offer letter, seat allocation letter, class twelfth की मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट, क्लास टेंथ की मार्कशीट और passing certificate, अब कुछ बोर्ड्स में ऐसा होता है कि मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट एक ही होता है, अलग अलग नहीं होता है, तो वो कैंडिडेट्स अपनी मार्कशीट के ऊपर जरूर चेक कर लें, कहीं कहीं ना कहीं पर मेंशन किया होगा मार्कशीट कम पासिंग सर्टिफिकेट। अगर इस तरीके का कहीं पर भी मेंशन किया गया है तो उस केस में आपका पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों ही एक चीज है। अगर नहीं मेंशन किया गया इसका मतलब दोनों अलग अलग हैं, और अगर आपने वो पासिंग सर्टिफिकेट स्कूल से नहीं लिया होगा तो आप अपने स्कूल से जाकर उसको ले लें, ठीक है। बाकी डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है, ठीक है। बाकी और कुछ देख लेते हैं। बाकी नाइन्थ वाला पॉइंट एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। Candidates availing constitutional reservation in the first round must show valid proof of their claim for reserved seat at allocated AIIMS when they are depositing original certificates or demand draft of rupees 1 lakh. In case they do not possess, uh, possess a valid certificate, then their claim for the reserved seat allocated in the first round will be nullified and they will be eligible to appear in the second round as UR candidate subject to cutoff in UR list provided they uh, deposit the original certificates or demand draft at the allocated AIIMS. ठीक है, तो वही चीज लिखी है कि आप जो हो ओरिजिनल सर्टिफिकेट या तो उनको दिखा सकते हो या फिर आपको एक लाख रुपए का DD जो है वो आपको वहां पर आपको जमा करना होगा, तो उसके बाद ही जो है आप वहां पर पार्टिसिपेट कर सकते हो एडमिशन में, ठीक है। तो बाकी और कुछ इतना इंपॉर्टेंट है नहीं इसमें, बस यही चीज ध्यान रखना कि जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं उन सभी को आप ओरिजिनल फॉर्म में लेकर जाओ, अदरवाइज आपको इशू हो सकता है, आपका एडमिशन वहां पर कैंसिल हो जाएगा। क्लियर है? और बाकी ऐसा नहीं है कि सभी को एक लाख रुपए का DD लेकर जाना है, क्योंकि बीच में स्लैश लिखा हुआ है, तो या तो आप अपने ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स लेकर जाओ सारे, या फिर डिमांड ड्राफ्ट लेकर जाओ एक लाख रुपए का। क्लियर है? तो ये जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है आपके डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना।